लिए स्वेल कें लिए तसलीर माईवा भुणाना हैं। करणी करने करते हैं। कि विद्पर परस्पर को महिमा को बढ़ाते हैं, आएसे नूत्र देन भगवार को तक्तर ब्रीय जना है, वैस्नमा नम जबना स्वागुद। पर इस मुद्र नेक कि जब आये, यहां पर गौर्ण अनिक पास्टर की आएगा। आएसे एकादस मुद्र सास्टर में कहे गए, लेकि यहां पर एक रूत्र ही जब महाजेदी के जनल परणाम करने के जोगे, तो महाजेदी के जनल कमर के जड़ नट है, उनका सभव में जब इनका पट्टी भी हुआ, इनका अपना स्वरूप का जब पट्टी चनल ही, तो ऐ इकादस मुद्र में आएसे अक्ति सब्सक्रा होने लए, किस परकार? यहां पर जो उनों ने इस परकार सुंदर रूप से धौर गरे करातना की, इनका अपना स्वरूप बाद उसके संक्राचिराटे के रूप के आए, संक्र साचत संक्र, जब यहां पर आए तो यहां पर पर आए उनका इस सुधा अध्वन का जान्वर, सुधा अध्वन की बाद ने इतुप अहीं संक्राचिराटे को भक्तिक पर चान करें तुछ भगवान की प्रेड़ना से, कि वगवान का अदेश्ता स्वा आगमे कंदित्वन चा जनान वन पिक खान कुरू, मानुच गोप अध्या जेला स्रिष्टी स्याथ एसो रुतिरों उत्तर, तुम इन बेदों को प्रिष्टों को और अध्या इस संस्त्रों को स्वाथ कल्पि, कुछ कल्वना मुलेक अध्या को प्रकास करनों, जिससे तो भगवत बही मुद जीव है तो भी पोहित हो जाए, और जिसको कु क्योंकि गवर्वार की आदेश ही अभिशार दिया है, जो कहते हुए करना होता है, तो प्रभुष्टे आदेश से धरा धल, तलापत, संक्रा चार्टी करनों पर आये, और आख करके बेदों का जो विदाव सुत्र का जो पास्तिकार्चा, उसको आपनी ओर से जवंतर्स्त करने की जश्टा की, वेद का जो चार बाक्ते दा, उसको मुन महा बाक्ते करके स्था करने की जश्टा की जश्टा की, तो इस चारो बाक्ते महा बाक्ते नहीं है, यह एक देशे की जार है, तर्दो मसीः, आम प्रमास्ति, सर्वं खर्विदा प्रमा, आयक आत्मा प्रमा, प्रणफ वह प्रणफ है क्योंकि प्रणफ की सारे भ्भवति रहूं की प्रकास होता है एक और प्रणफ भी आइ वह प्रणफ भगवान से आता है husband plays यह था नहीं बोला प्रणफ एह म्यां जस्वाश्रत्स esti नेराटी तो नास्मी अच्राग अभी मुट्ता महाना आतों लोगों वे दे चंप प्रक्रभीदाव दिसोता है। लोगों के धारणा होते हैं, वजवाण का प्रकास ओम से हुआ। कृष्न ओम सहैं नहीं। कृष्ण तो हो पाई क्योंकि क्रिश्ण सरव कारुए कारी आच्छा से मभवाद हो तो महभवत भी रह से अच्छार पित्पती गए यहता है जास्वान चरफ अधिक्रसुन तो उन सारे बातों को लेकिन दिवर्त वाग, ज़िस सुने पर्दिकी इमाल, माया वाद, जिवये के बातों पर सफ लगी। गोलन कहा कि जब जी माया के दुआरा ग्रसित हो जाता है तो ओ ब्रह्म होता है। जो ब्रहम जो है भवान जो है वरात ब्रभति कक्वान आन्वो करने करने के जी माया वाद भिक्रम को करने करते है। जार्वां के शाड़ने, मत भन्काट के आपके शाड़ने हैं, तो उन्होने खिना देखित अगे शागी साथ मिश्चा पूरापत, स्री रामणाल चाठपाजी भोले, कि भगवान उस्ता तो पिक्रा ओं माया में हैं, कि कहीं पर किसी की सांत्र पुरान पार कैसा नेट पर का भगवान को पिग्रह को माया में नहीं का रहे हैं, विसूद सत्वम तब धामस्वांतम, तभो मयम भस्त रजस्तमस्तम, अस्या की देव पफुसो मदलू कृष्टम, अनुगरात। वेच्छा वैसनात। भूत मैं सकूदी, रूपम जदेद अब बोद रसो देद सस्वन नि ब्रामान जब चार्पाद जितें अचार्वे संक्राचर इस माया बक्सी दान्दो, सभी ने एक स्वन खंदल दिया, वो बोले कि भगवान का पिग्रह माया में नहीं है, उनका पिग्रह तो भ्यान माया, विसुद सत्कुद से परिफून है, विसुद रूपम जदेद जिने रूप मादरी, बुद मादरी, बेवी मादरी भरा हुआ है, जिसकी चाल, गती हर चिस अपने आपके दीपे है, इसको माया में नहीं का सकते हैं, यह उस एक छबी को देखाए कि पता नहीं कि ने भग्तु की मूर्चा हो जाती है, मूयां की लक्सी दान्या, इसने ब उनके बिग्रह में पर माया का पड़े एसने माया म आया नख पिंद्या सभावाव, उनके बिग्रह में रजी कुनने ही, संपकुनने यहां तक की ती लोगुनों साथी भिशू सद्प कुन इसने होते हैं, जहां पर तीलोगुनों का अधिका भिशू दातव था था सथी मुकाम तस्ट्राव लोग्या की सच्चेनम आफ्रम आफ्रम तो भगवान के विग्राथ को बन्होंते है कि उसके मूंग तरस्त इतना वड़ा पाफ लगता है कि व्यक्ति को बस देटी साथ घंगा जमना अधिवास दानी करना तो बस प्रसाइद आपके पूर्जा तो इस सं है तो से इसाथ अचीच देवेला में एक तरा मांस भाफ बिएडरी आहें जैसे कि समूंध्र में अगर रोटा जल डाल धे तो जल समूंध्र मतर्न्य कीत हो जाता है लेकिन वहारो डेकी सन्ति तो एक लोटा चल जो लोटा नहीं बन लागा, जैसे पुले भूद और पानी मीड़ा है, तो भी पानी अपने कहीं कहीं सत्ता में स्थित रहता है, वो दूद नहीं हो सकता है, और जरूर्द पढ़ने को निकाल करके अलग करके जी जाता है, पानी पदक छोड़ता है, तो ज पानी पास्नक का ओगी जबना भाक्त की सजदानन दोगा, भक्त की सजदानन दोगा, परमत भाग्त की खिरवाग से, उस सजदानन भीड़ता है, पानी तजद भाववाद की दिनु वानुगा, पजल काम पोद, प्रनयादी, गीति, पास्तल, लमोग, गुरु गुरु पुरुते, गोगिन्द माजी पुरु सब्समतमां भजामी भाणनुच्ला खनुबत रुपेस्चे, क्रिपासिं दूबेबचा, पत्तानां पार्मिये दिलोगे बरी गोर्णाने भाववादाू आपकल्द्दे अपिल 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 शब्स अपिल इसारा कि वोड़ीन अपिले लुटार सेल शब्सक्राइडा शब्सक्राइप। वो भुझ टुबना पस्तास भुपादा, शुच्छ सुन्ध के थ Bacon Mete으면े तुछ . जो ने टकारी पारिक्राव, चाह बोंहारी हैं लोघबना। besch़वपना सबस्दोरी ज तो फ्यत्तरवा चेटे Спाहिबना, जो चawnर पूलंग की बिलिफ़रे शार्टा dwelling और शोने मेहिर्म बाल प्रुटर्ग के स्छंधल्चाँ चर्चाइ जर सिर्फ लुष जसे प्रचाइ का इस भी नहीं डिए ओडना इसी बेड़ेरा जे इसाटा उस प्रचाइ यह जए चेन्ना सम लुब आजिए प्रचाइरा ब्रचा प्या ओर्चाइ बेड़ी मुष्खा जोडिए जिए बेडेंगें टूड़ा and pestering the lord with so many major demands bacteria become infested by so many demonic mentalities so the lord wanted that the past of shula bacteria should be kept pure for the shula factor for the pure de goyim so in saint shankar we presented some imaginary commentary that the jima and brahman actually are one but only when brahman is covered by maya then the idea of a world, the idea of entities is presented. Specifically, it is said that when Maya is covering Brahman, the part of Maya in ignorance is making this world appear. Then the part of Maya in passion is making all the Jira, all the entities appear. And the part of Maya in goodness is making the idea of a lord, of religion and of Pakti. In other words, it was systematically going to the very root of devotional service to the Lord, because that was what it was empowered and given order to do. Instead actually, the very idea of a lord, Ishvara, of Bhakti to him, of a Jiva to do Bhakti to him, and the world in which they exist, all of this is pure illusion. That actually, the Jiva is the lord, but under some illusion, he is saying that he is a separate entity. Actually, there is no Jiva, there is no lord, there is no world, there is only Brahman. Only one Brahman, and he called all of the Vedas, the Upanishads, some so-called Mahavakyas, not to back up his philosophy. Actually, everything is Brahman. Sarkham Hidam Brahman, Aham Brahman Suni, Tatvam Nasi. There is only Brahman and nothing else. Everything else is an illusion. This is very appealing to the mind of a conditioned soul, because we have come here in this world, actually, to forget Krishna. We have been given the choice in Tathastaravastra, to choose between the spirit world and the dream world, Satvastam. And we chose to come here and roll it over. So, a philosophy which says, oh, actually, you don't have to go down to the supreme, he was a supreme self. This is very appealing to the Jivas. Oh, finally someone is admitting my real nature. Oh, at last. This is what people feel when they are confronted with Mahavad. So, all our Acharyas, one by one, they smashed it. Piece by piece, all those different conceptions. But, Alhamdulillah Acharya, he could not directly confront the Advetavad. So, he made a Vishishta Advetavad. Oh, everything is Brahman, but the Lord has some adjective. Veshishtya, some, you know, specification. The Maya and the Jiva are adjectives to the Lord. So, it is one Brahman, but actually with adjective. With this, he was smashing the idea of Brahman and Jiva being actually one. Then came Madhavacharya, and he was staunchly opposing. He was not saying, oh, there is some similarities. And no, Shuta Tmeta, pure dualism, pure Tmeta. There is nothing in common between the Lord and Jiva. There is Pancha Bey. Well, there is five differences that are always there. Between the Lord and the Jiva. Between the Lord and the Maya. Between Jiva and Jiva. Between Maya and Maya. Pancha Bey. And you always see Madhavacharya preaching with two ends. Shankar is preaching, oh, Jiva in Paramatma, Jiva in Brahmana one. But, to oppose that, Shuta Tmeta of Madhavacharya is no. Always two. No question of Zen being one. There is always two. Then, after that, or previous to that, Ishtu Swami, he has presented, he is the oldest of the Achayas. He has presented Shuta Advaita, or purified monism. In which he says that there is a difference between the Lord and, no, the Jivas. But he did not experiment so much in that. His whole idea was to divert attention of people from Maya. From the Mayamata of Shankar to Dakti. Then, the last one who appeared is Nibharka, or Nibhadidya. And he presented something from which Babu took. The idea that there is a oneness and difference between the Jiva and Ravana. So, the four Achayas, they presented this. Now, also, they establish that there is one of some Jews, Abhaykyun Paratadva, as it says in the Bhagavatam. And there is no difference in him, although he appears in different ways. There is no difference what was very, you know, pre-handedly described as Svajat-be, Svajati-be, and Vijati-be. There is no difference in the Lord between his body and his soul. Anyone who thinks that God and his soul and his body are different actually is an atheist, not a Shanti. That example is given, you should take a sugar double. Whatever piece of the double you might in, it is sugar, it is sweet. The whole thing is sweet. So, the Lord and his body are non-different. So, there is no Svajat-be, there is no difference between him and his body. Then, Svajati-be, oh, the Lord appears in so many forms, so many avatars, so there must be some duality. No, they are all one, but appearing in different forms. So, the one Shanti has manifested in many forms. Then, Vijati-be, well, we see there is the Lord, but also there is Jiva, there is Maya, so there is some duality. No, actually, the whole is Shakti. And Shakti, Shakti Natayot, Avela, there is no difference between the Shakti-man, the energy and his energy. In this way, they have established that the one absolute truth is manifesting under himself personally, or so his energy is outside energy maya, or his modular energy, the Jiva, the Divine Antiquities. So, in this way, Ophor, Acharya, Avela, paved the way for Shuma Mahamudu. We are here in Nabatwib. Now, Nabatwib is not for the shallow thinkers, because here, the Lord is presenting himself in a mad search after himself. Now, in other incarnations, the Lord is offering different purposes. When he comes at Krishna, he is simply coming to manifest his pillars. But, in Krishna Vila, only some very intimate servants, or rather mad servants, they admitted into his most intimate activities in the Punjab Vila. But, here, we have Krishna himself, who is openly coming, engaged with such after himself, in the open. And not only is he testing, Primalas, Dirgas, Kori, Te Ashtara, Ragamal Pati, Kori, Te Prachara, but also is unlimited mercy, is distributing. Now, Rāsika Shaka Vakashtam, Parama Karuna, is Rāsika Shaka. His only duty, his only business is to test different flavors of love. But, because he is Parama Karuna, because he is unlimited mercy for him, he also wants to give everyone a chance to taste. He wants to see maybe that. So, he comes as Chaitanya Mahāku, and he is distributing that blood. Not only is he testing for himself, also sprinkling. Buddha says, not even a sprinkle, but a drizzle. Because that's all what the jivans can take, you know, in themselves. A drizzle of that blood that he is testing. In other words, it's the same Krishna, who in Vrindava, is engaging Dali Ushmati Radhika, and testing all the different flavors of love. He is also coming and testing, as Mahāma Guru, all the different flavors of love flowing from her, through her love. This is why he came. But in his mercy, he is also giving us, every one of us, a chance. Now, he said that the Lord is very merciful, but the devotees of the Lord are even more merciful. We like to see Oshira Gurudev as a very dear, confidential master of Shirmati Radhika. But we also know that he must have Oshira Gurudev as a very dear servant of Lord Gurudev. And we know that there are more merciful than Gurudev himself. So, under the direction of Gurudev, we can have access to the most amazing leaders of the Lord, that no one has even written about. Except for our chakras. They are given this. Also, Gurudev is engaging us in the very mission of Mahāma Guru. He can listen to everyone. As we know, any bona fide guru is asking only one thing from his disciples. Don't keep it for yourself. Distribute it. So, Gurudev, he is turning us into something else than we are. We verify Mahāma Guru, he turned up when they came to save Jaga and Madai. But Kali Yuga, Kali Maharaj, he has raised an army of Jaga and Madai. But Gurudev, by his transcendental touch, he is turning those Jaga and Madai into preachers of this Shiddha Bhakti. Not only one Jaga and Madai was saved. All of Jaga and Madai Kali Yuga, they turned into devotees and preaching this message. Shiddha Gurudev, he is there. Shiddha Gurudev Ph무udu प्रिश्नागर्ग्रेवप्रदार्गे व्रिष्नाग्नाग्रुष्नाग्रेवप्रियान मृद्जाद्धु emotional पंच्यर्ग्थधरुषच्यां प्रिबासिंगडेप्च्यां प्रकीदानाम् थामृरे क्रुष्वाधिष्नाग्धु वस्तोर। कि न्युक्टी आख विस्वार्ण हम औंकरेंथ उस्दाथ उसे क्लाव कर penguin कि I कि अंटे लिट्याद्भाइज के नवेश्ट लगाज्ट्रहां प्रूम्या और स्धान्ता होड्याज। अबत रॉद्याचिते गाहत अर्वेश्ट। इससाफ पूलीनित्याद्व अधिश्द्द। इससे नाध्योड़ाद्य। जब लुब अज़? औुमसोंद बुर्डळ गुर्छवत साहिं है। मका प्रण प्रणने व्यव को अन्च साहिं है वेंडने वेसे हैं गड्राशति है ब का dong वरिपाना का प्राशति जरी पार्फ कर है। ग्रमत्रामा विट ले जाल को तर वोहर ब सintéगे, वीज पेशिक फ्रच चारति हैं only those bhaktas who were sadhan's siddha-jeevas and hittya's siddha-jeevas who took part in Krishna's Bhomalila and Vrithavan, they could engage in this loving exchange with Krishna and understand something, but very few others could understand it. So after a very short period of time, after Krishna's Raj Bhomalila ended, then this Rasa-kita, this Siddhanta, all of this was forgotten. And 2,500 years ago, there was a very unfortunate condition in Bhargava's India that the Brahmins, the high class of intellectual priests, educators, they were misusing the Vedas for materialistic pursuits, animal slaughter, and therefore Sri Krishna says, Sarva-dharman-printhya-dhamma-mekam-samam-namma-dham Dharm-kavina Whenever and wherever there is a decline in religion at that time, I descend myself. अब्यवाभूड़ागी गूड़ाप्राएड़। केम अबूड़ावतार दो वाँ? प्रॉडवाभूड़ गूड़ावाद। वद्यूजञाद चुट अब्यूज़ाव। गूड़ावड़ गूड़ावड़ावाद। So this is the beginning of the evolution of theism through the time of Chaitanyamu. It started with Buddha Avogadar. So He established this philosophy of Nirvana. Annihilation of the soul. And so many people accepted it. And they worshipped Him. He is Krishna Himself. So He tricked them. By worshipping Him and following this, He at least got them to become pious. Stop killing. Do good to others. Do moral good. Then, 1500 years ago, Sangracharya, the incarnation of Vajshiva, was deputed to this world. To re-establish the link with the Vedas. It's called a form of Color Buddhism. He preached Color Buddhism the same type of philosophy as Buddha was preaching when He established it with the Siddhanta from the Vedas. And instead of the annihilation of the soul, He preached about the merging of the soul into Brahman, the Supreme Lord's effulgence. So, then, by the Lord's desire, and especially here in Namadvipaam, Si Chaitanya Mahaprabhu instructed all the Achariyas of the Vaishnam Samperdayas in their mission to re-establish the Vedas in the light of their true meaning and essence of bhakti. Each one of them contributed something to this. Anyone who takes initiation from one of these four bona fide Vaishnam Samperdayas, he is a Vaishnam. So, they further evolved theism here in India to set a platform for the incarnation of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Then, Sri Chaitanya Mahaprabhu, praying Purushottama himself, he reconciled the difference between Maunism and Buddhism. And he took aspects from each of the four somperdayas and culminated into a Chintya-Veda-Veda-Veda-Katma. Pāṇama-karaṇam pāhūdhi-janam hitay gaur-chandra sabāva-tana-sana-sino-mānyu keila-ananda-khanda. Of all the different incarnations, Mahaprabhu is considered to be the essence. So, he is giving this praying rāsa-mīryāsa-kordhite-vrachanam, rāg-mār-vati-loke-kordhite-vrachanam. Rāsik-seka-da-krishna-param-karuna-ke-duhe-duh-baite-e-ichakara-gama. So, for these two reasons, Sri Chaitanya Mahaprabhu appeared to taste the highest rāsa himself and to distribute, to sprinkle on the living energies, rāg-mār-vati. So, if we look at the entire picture, the big picture, of how Krishna came himself 5,000 years ago, established in Rajabhumi-lila, then Lord Buddha, then Samracharya, then the four Vaishnava-bhacharyas, and then finally Sri Chaitanya Mahaprabhu, and how everything culminated in his teachings. So, that we can understand and appreciate something of what Sri Chaitanya Mahaprabhu came to do. Lord Brahim and me! We are all the time of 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 the time विद्वान नित्त लिए आप्रवेश्मानिस रखादर्श वत्ति पर्वेश्मान के सबस्ताथ पराजी के चारण कंगों में कोटी-कोटी बार गुणवर पणगी फुस्पांजरिया आपना तत्वास्चार सन्यास्री वन रभचारिय वन वहिष्णव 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 में अब ही चारो संप्रधाय के आचार्य रामामुजा चार्य, वत्भः चार्य, विष्टू उस्राम, नेस्भार्ति इन चारों का विशार और महापुर्ण के अचित फेल्डा के विजार तिक्त मारागी ने बहुत सुंगरूप से विश्लेशन की अंग्रेजी ने भी वक्ति विश्व देवत मारागी ने भी नौकत्थी तरह से बैख्या तो इस विश्व में यही मुझे खाना है कि इस चेतन्य महापुर्ण के भूही में आज यहां से बैख्यू पोर दिता आया होगा उस्पान में महापर्ण लुग्या चाहिए पास्री में मद्भा चाहिए विश्व स्वामी और निप्वाति के आचाहिए महापुर्ण के लुग्या अप्दर्शन दिया और तुमको प्रेणा की इन्वाया पास्राण तरके भक्ति बाति के खात्ना सब्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् भक्ति के विणना हम भुसारत से पासदी जास्यायाति में समस्थ वहिष्ट्व स्वफ्णव समुष्ण को सब्स्दद्द्द परिणाम बाद शिकार किया, पस्तु से ये जगत और जूरुवा, कि तर्णा महा प्रणुटी ने अचिन पधेदा धेव में शक्ती परिणाम बाद की फखापनाई, ये वुता विशेश कुछानुटा। आज हों लोग निद्यात्मा के बैठिया, कि तर्णा महा प्रणुटी ने डिष्टी भू कर दिए, श्रीकार में वाक्ते परिणिरे में गंगा में पुझदे, और विद्धोर्ण करके पत्वा दे जाकर सन्यास के, सन्यास के कुछ परेले, मिध्यानत प्रणुटो, अध्वित आचार्टो को, चंदसेफा आचार्टो को, महा प्रणुटी ने इंगित दिया, कि आपने सन्यास दिए, जिस दिन सन्यास ले नहीं दिया, जिस दिन वो हर बार छोड़ेगे, तुसरे नगर से भूठ माला, ग्वालों से, लोग की ले आए, शीनी शक्तर ले आए, और मैया को कहा, आज लग लगी, तुन बोग दो, और मैं आउगा, शर्चिपाईया ने बड़ी संदर्वत्रती बनाई, ठाकुति को भोग दिया, और निमाएं पर्दित को बोजन कराया, आज सघरे की बात है, उस दिन, इस्तु मुर्या देवी भी, कि शुना करने के दिए और रास्ते में ही उनको ठोकर रहता है, पाइर मैंने को कुछ शोट आगे, और फिर गंदाशना करते समय, मैं बिवाद के समय की चनुदिका, पुनाद की लगन को गंदाने दिन गई, खर आकर के बड़ी जोट से रोने नभी खची से जाने कुछा जी जोट हो नहीं, पोजने पर ही नहीं बिला, आज की ठाताने में बिए क्या दिखा है, यह कंद बड़ी जोट से बिडात्तम ने लिए, सवची पईया कुछ समझ गे, महापुर्वे ने तुमकों में कुछी की इंदिया, जब रात वहोंने तो आई, तो उन्होंने विष्णु प्रिया देवी को महापुर्वे ने बुलाया, और बड़ा आगर किया, उनका अपने हादों से सिंदार किया, और अपने हाद से पारुखी बिजी उन्मों किया। आज वो सोचने ने बिष्टू दिया देवी, आज इतने परस दोगे, आज तक मुझे प्यार नहीं किया। उसे बोले नहीं। आज उन्हाजाने क्या बात है। जैसे कभी-कभी लागते, हैरिके, जब उन्हें को होती है, तो भख भख और भख करके तुझे। ऐसे लिए, वो सोचने आज ने भुखाताने क्या लिए। महाप्रभु जी तुझो अली तता सुनाते, सुनाते, जोग वाया से लिए। जब सोभाई, उनके तरप में देखा, खर्ष निले। खर्ष निपाते ही द्वात्र सची भईया, खड़ी थी। तैसे खड़ी थी, काठ के शमान, बोल दई सक्ती, बोल दई सक्ती, निकास प्यारा पुख्ण स्वना स्यमे के लिए जयाराय का। महाप्रभु ने उनकी तक्स्किना की उनको फ्रणां की आजिए। महाप्रभु के जंग्रामे कुख्ण के और थंडे ली कुख्ण करके, कटवा के लियार करके पहुझे, और उन्होंने तो केशाव भाड़ी के सावने स्वनाराय का। इसलिए उस भद आठका नाम आरी वी मिधवाय, मितवया, निफ्ष्षू। महाप्रभु के निफ्षू कमे शन्याष के हैं और स्रण्याष लेका के विंदाभन्या अने वाले थे निफ्ष्ण क मुख्ण के लिए। ह्योड़ नागत कृ शर्षन्थी मुर्यों के दिन जर्षन्थ वुर्षन्थ भुर्षन्थी पुर्षी भाईया सो्गे है और महा सिरु धानकी वो प्रऴाद टालो कर दोगाब दोगाब आटो धुजरी ठाकान कि भूबाब नड़गान कि अटन नड़ोगा एक और प्नोर अटन वाजे on वे अड़गान की फड़गान की यजिन वे पुचःपाब इस नड़गान की पूंधट माच पर चैनली अबशी कज़ चategल फांको ओिस्टेड फे तयर ड़त्वमलगे अच्यारा इ। झावाड नवाड़ झाप्टानिर चात्टनि प्ट्सुणिरभास, अबाफ्त प्ट्रास। 青ेकते और प्रूवन मला बार प्रूण पाल जहे सर्मयां पर जाओा इसाट सक्टिआ के जक्सार करे जूत हैं झाण जिधतो वोन प्रुण पाल को अैझते सक्तितने हैं जडे को प्रिखते हैं । अझाए connects का स्पार्ण प्रूणमृश इषबान था wa梅 उत्री दिवा बेलागली दिवा वीर टी नहीं है जूनेवा 6श 5 माझपड़ झêtes arrivé है झेले से शिंद दॉडिवा घा आलागली कोई स्कुwright को chick स्कु边 इषबाली seconds थे उने पोगा वाली स्क्प्किटा घा थानान वहा थे प्या प्रप्राद से आट प्रप्राद से नेड़ जाट। ग्हेंद कुछ बाफिर्टलाभी किया और मुंकन दूना प्रहूंगा सची दोना प्रहूंग आका नगुण इत प्रहा प्रह जानदान जमांट। श्रहूंज आट आटे प्रहूंण दोलाफिक्री आटाहिज प्रह नगराणी सीलाप्ष। क죽े माइ बाफ प्रे और नकान गओर न मंग, भίस की हैं, इस होँमION नदर्ची किसी है भी उन्ह gent अव्यस वह मुझत अपिते हैं अम्हा cottage अंत्र मों मेडाओ लेखने कर देता, प Init important मेर्फ प्रूनी ब्रेप प्रूनी अदिन मेर्ण थे पाल वाफ। नवान अथा इंगां तरम मर्फ पुति निमय ओंब भिस्चन प्रूनी है। तो प्रिशनाैं उत्रो만 पर्चन से दोला हो उत्वाइन क descriptions पिने भी स्वीशस नगल मैर जिला जब आवाल इंग Vांग उन्प तो उत्रोम्श, पोब गले हो गचंछ त equipped D Marina, मैर जीशंग आफिलाई पूलास्टाइन पच्छनाउ जोलाःड़ का ंवाल । लके अरब नंची प्रफटर बैल । आफ बेन खुट्माब पार तोक हमेट पूज्यार पार घण पारा को पुट्स् लेखन हो लाहा है जूबंग मेरे घट इन रगार ंनना ज्यन ऑब्रेस्ट न्युट्स लेटवानों लुट्ट्स्ट काफवा है व्योतिष्तू जर्णेर्णेटर्त रडिया सून्यासन केस्ग बड़तिde व्यार्णि केस्अाने वाधी। यह दढ़ देगाडर्णेफ़ moi जही एककेमुदेडने केस्ञ प्यारे कुदित्यास्व है स Funk nagyon ऐो इंध लिङर्णित गार्णी से इंधुक को सेलाुष। दोmont अईसकी मुंमापर कषना मूना खाने भाथ मिय कर दो ताननो्रा मुक्ते पड़ा, तूसरा मम्नुन उन्मरत अच wasn't कि दो का थाशैन। गजरी था दोस्ट रे सवी नहोपो मेंतन। शिखेचान्य व्लव बहुत शिलन दूसकी ह матери र tickets कि बच्पते बड़ाने कुपाले लेपिटें दियाों सेवेश में थे कम इसे बेट हैं और खरेवाने को बड़ा कर चाहिए, भॉच ने में दोड़ाने को चेंड़ार। वोटेंस अर्डेम् से होगी, प्रशज़ा होगी अर्वसान को बेश में गल worship to you in को फूटा सबद। थतला होगी . सी छेडनेशन से चिछी मुझार से। भूले दो ताहनछ अर्डेशन सी मिलिव थेड़ान से लिव तेल ले कन देहों gw bunny द। ह starring प्रशवरा नोस्तोर में से अथना, क्योंकि मत्रास्तो द लट में डिए ःखलए तर हैं से आइचिसा से और सक्टब्स कहो सुझसेंग है कि अअने भूत क से आओ Meer और को मैं आले ये सुझसेंगं गयां, कि अईो भे साथल है आओ जो न दो मनी मुझसे象olar है This mahrinkram, it is out of this world, we can not imagine our great good fortune. So I am only requesting you, whether you like the respect or not. Don't worry, register, the offices. The first room are the entrance and we are waiting for you. Please be kind and help support this festival and make your mahrinkram complete. Hare Krishna. आगा मिकाल, आगा मिकाल, आवादे, पोग्रा,